Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
मैं हूं अभिषेक बारेट और आप इस वक्त मेरे साथ the window पर हैं। छब्बीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को एक तैंतीस साल का नौजवान लड़का एक मंच पर खड़ा था। वो खुद से कम उम्र वाले या हम उम्र नौजवानों को मंच से जीवन में आगे बढ़ने और लक्ष्य पाने का प्रेरक भाषण दे रहा था। उस दिन उसने तीन अहम बातें बताई थी। पहली, असफलता से कभी न घबराएं, दृढ़ संकल्पी बने। दूसरी बात, छोटे लक्ष्य बनाकर भी पा सकते हैं बड़ा लक्ष्य। तीसरी बात जो उसने कही वो थी, कोचिंग के सहारे न रहे, स्वाध्याय पर ध्यान दें। ये प्रयागराज के उपखंड अधिकारी, जिसे हम छोटा करके S D एम भी कहते हैं, ये प्रयागराज के S D M Shyam Babu का भाषण था। श्याम बाबू उस दिन उस हर युवा के लिए प्रेरणा बन गए थे, क्योंकि वो S D एम बनने से पहले उत्तर प्रदेश पुलिस के एक कांस्टेबल थे, जो अपनी कड़ी मेहनत के बल पर सिपाही की नौकरी छोड़कर अब S D एम बन चुके थे। यू पी एस सी का नतीजा आने के बाद प्रयागराज पुलिस हेडक्वार्टर में बतौर सिपाही तैनात श्याम बाबू अब बतौर उपखंड अधिकारी प्रशासन की कमान संभालने वाले थे। अब जिन्हें वो सैल्यूट किया करते थे, अब वो श्याम बाबू को सैल्यूट करने वाले थे। कुछ दिनों पहले जिन्हें चंद लोग एक हेड कांस्टेबल के रूप में जानते थे, लेकिन अब वो डिप्टी कलेक्टर बन प्रयागराज ही नहीं बल्कि पूरे यू पी में प्रतियोगी छात्रों के रोल मॉडल बन गए थे। पुलिस की कठिन नौकरी के बीच उनकी इस कामयाबी की चर्चा उस वक्त हर जुबान पर थी। बलिया के छोटे से गांव इब्राहिमाबाद निवासी तैंतीस साल के श्याम बाबू आर्थिक तौर पर बेहद कमज़ोर पृष्ठभूमि से आते थे। परिवार की तंगहाली इस कदर थी कि तीन बहनों को स्कूल भेजा नहीं जा सका। दसवीं पास करने के बाद सरकारी नौकरी के लिए हाथ पांव मारने शुरू किए। आखिरकार उनकी मेहनत रंग लाई और यू पी पुलिस के हेड कांस्टेबल पद पर वो भर्ती हो गए। हालांकि सिपाही बनने के बाद भी उन्होंने स्वाध्याय जारी रखा। नौकरी से छुट्टी नहीं मिली तब प्राइवेट ही पढ़ाई उन्होंने जारी रखी। दो हज़ार दस से उनको पी सी एस परीक्षा देने की धुन सवार हुई। दिसंबर दो हज़ार चौदह में जब उनकी तैनाती प्रयागराज में हुई तो उनके मन में पी सी एस बनने की ललक जागने लगी। इसके लिए उन्होंने माहौल भी ढूंढ लिया, लेकिन पूरा हौसला अभी आ नहीं पाया था। वो अभी भी प्रमोशन की दौड़ में थे। इसी बीच दारोगा के लिए होने वाले फिजिकल परीक्षा के लिए उनको लखनऊ बुलाया गया। श्याम बाबू के मुताबिक शारीरिक परीक्षा के दौरान जब उन्होंने करीब बीस राउंड पूरे कर लिए, तभी तीन चार राउंड पहले उनके दिमाग में एक सवाल आया, ये सवाल था, अगर उन्होंने ये दौड़ पूरी की तब पीसीएस बनने की दौड़ वो अपने जीवन में कभी पूरी नहीं कर पाएंगे। एक दिन वो अपनी मेहनत के बल पर एक साधारण सिपाही से डेप्यूटी कलेक्टर बने। इतना सारा मसाला या इससे ज़्यादा मसाला श्याम बाबू के बारे में खूब अखबारों ने हेडलाइन बनाकर छापा था। इंटरव्यू चले थे, मोटिवेशनल स्पीच हुए थे, न जाने और भी क्या क्या हुआ था। लेकिन अब वही श्याम बाबू डेप्यूटी कलेक्टर के पद से बर्खास्त कर दिए गए हैं, क्योंकि मोटिवेशन की मिसाल बने श्याम बाबू ने पीसीएस बनने के लिए घपला किया था। दरअसल श्याम बाबू ने खुद के जाति प्रमाण पत्र में खुद को गोंड जाति का बताया था और श्याम श्याम बाबू ने शेड्यूल्ड ट्राइब का प्रमाण पत्र प्रस्तुत किया था। श्याम बाबू की ज्वाइनिंग के बाद मूल आदिवासी जनजाति कल्याण संस्था गोरखपुर के अध्यक्ष विजय बहादुर चौधरी ने श्याम बाबू के खिलाफ एक जांच खोल दी। मामले के संबंध में कमिश्नर की अध्यक्षता में मार्च दो हज़ार बीस में एक बैठक हुई। इसमें बलिया के सीआरओ प्रवरशील बरनवाल, उपनिदेशक पंचायत राम जियावन व समाज कल्याण के उपनिदेशक सुरेश चंद्र के साथ ही अपीलकर्ता और खुद श्याम बाबू भी मौजूद थे। यहाँ शिकायतकर्ता ने कहा कि श्याम बाबू का एसटी का प्रमाण पत्र हेराफेरी पर आधारित है। इस पर जब जांच हुई तो तहसीलदार ने जांच के आधार पर श्याम बाबू को एसटी वर्ग का कैंडिडेट नहीं माना। मामला संवेदनशील हो गया और आगे कहा गया कि हाईकोर्ट में दायर याचिका के जवाब में बलिया के कलेक्टर व तहसीलदार की ओर से पत्र जारी करके बताया गया है कि बलिया में श्याम बाबू की गोंड जनजाति नहीं पाई जाती, जिसके आधार पर उन्होंने एसटी के सर्टिफिकेट से ये नौकरी पाई है। फिर आगे नवंबर दो हज़ार सत्रह को मंडलीय अपीलीय फॉर्म के अनुसार भी गोंड जनजाति केवल उनके लिए है जो कैमूर अथवा झांसी मंडल से विस्थापित होकर आए हैं, न कि बलिया में पहले से निवास कर रहे हैं। यहाँ पर यह पाया गया कि SDM Shyam Babu विस्थापित नहीं हैं और उनके पूर्वज यहीं से ताल्लुक़ रखते थे। याचिकाकर्ता ने उपखंड और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जारी हुई रिपोर्ट का जिक्र करते हुए श्याम बाबू के एसटी प्रमाण पत्र को फर्जी करार दिया। अपीलीय फॉर्म ने स्थलीय जांच के आदेश सुनाए और इसके अलावा श्याम बाबू के गांव के अलग अलग लोगों का बयान लिया गया। यहाँ बयानों से साबित हुआ कि श्याम बाबू और उनके पूर्वज कई पीढ़ियों से इब्राहिमाबाद में ही रहते रहे हैं, वो किसी दूसरे ज़िले से विस्थापित होकर नहीं आए हैं। जबकि नियम ये है कि मिर्ज़ापुर, जो अब सोनभद्र कहलाता है, उसके कैमूर माला क्षेत्र को छोड़कर उत्तर प्रदेश में गोंड समुदाय के लोग नहीं रहते हैं।
जांच में यह भी पता चला कि श्याम बाबू के पूर्वजों का पेशा खेती किसानी के अलावा भुजा भूजने का है। भुजा भूजने का काम करने वाले लोग भड़बूजा कहे जाते हैं, जिनका गौंड जाति से कोई संबंध नहीं है क्योंकि ये पिछड़ी जाति में शुमार है। मंडलीय अपीलीय फॉर्म द्वारा उपलब्ध कराए गए निर्णय के आधार पर अपर मुख्य सचिव मुकुल सिंघल ने अपने आदेश में कहा कि जिस आधार पर श्याम बाबू का चयन पीसीएस परीक्षा में हुआ था वो आधार ही दूषित, कपटपूर्ण और फॉर्जरी पर आधारित है। लिहाजा लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश प्रयागराज द्वारा श्याम बाबू की S D M जो कि परिवीक्षाधीन के पद पर थे। खैर, आपको कैसी लगी ये खबर जो दो तरीके से आपके जीवन में मायने रखती हैं, किसी का बड़ा बन जाना और फिर उस ऊंचाई से नीचे गिर जाना। आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय हमें बता सकते हैं। साथ ही आपको एक काम और भी करना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को प्रेस करना है। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप इसे अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ में शेयर कर सकते हैं। अगली खबर आपको सुनाने फिर आएंगे, तब तक के लिए शुक्रिया।